आज का पार्ट है साखी इसमें पहला प्रश्ण है मीथी वानी बोलने से औरों को सुख और अपने तन को सीतलता कैसे प्राप्त होती है तो इसका सही जवाब है एंसर ए एहिंकार रहीत मीथे बोल सबके रदय को छूते हैं तो सही ऑप्षन क्या है ये वाला उसके बाद प्रश्णा आता है साखी शब्द किसका तदभव रूप है तो साखी शब्द जो है साखी का तदभव रूप है ये सही जवाब जो है ऑप्षन बी है इसमें उसके बाद प्रश्णा आता है साखी शब्द किस से बना है तो साखी साखी शब्द जो है साक्षी से बना है ऑप्षन एस सही है साख्षे का क्या अर्थ है साख्षे का अर्थ जो है प्रत्यक्ष ग्यान होता है तो प्रशनाता है संद समाज में किस ग्यान की महत्ता है यहाँ पर ए ओप्षन सही है अनुभव ग्यान की प्रशनाता है कबीर की साख्यों में किन भाशाओं का सपष्ट प्रभाव दिखाई देता है तो सभी आएगा यहाँ सारे सही है अवधी राजिस्थानी भोजपुरी पंजाबी सारी भाशाओं का प्रभाव दिखता है यह सही जवाब है साख्य क्या है साख्य जो है दोहा को कहा जाता है दोहा चंद के क्या लक्षन है चंद के लक्षन जो है तेरह और ग्यारे के विश्रां से टो बिस मातर यह वरला ओप्षन डी जो है इसके पास प्राइशन आता है गुरू शिश्य को तत्व घ्ञान की शिख्षा कैसे दीता है तो सत्य की सक्षी देता हुआ ये औप्षन जो है सही है प्रेशन है कभीर का जन्म कहां और कब हुआ औप्षन आज़ो है कभीर के गुरू कुन थे यहाँ पर कभीर के गुरु जो हैं वो हैं गुरु रामानंद अगर आपको इन प्रिश्णों के उतर आते हैं तो साथ साथ आप भी बताते जाएए विश्णाता है अपने स्वभाव को निर्मल रखने के लिए कभीर ने क्या सुझाओ दिया तो उनोंने कहा था निंदक नेरे राकिये यह इनिकि निंदक को पास रखिये निंदा करने वाले बुराई करने वाले लोगों को अपने पास रखना चाहिए option C सही जवाब है सवभाव को निर्मल करते हैं ये लोग इसलिए उन्होंने ऐसा कहा था मिटी शब्द का अर्थ बताईए तो यहाँ पर option A सही है ये वाला उसके बाद प्रिशन आता है कबीर के अनुसा सुखी कौन है तो प्रिशन आता है कबीर के अनुसार दुखी कौन है तो जो ग्यानी है वो दुखी है यहाँ पर C option है प्रिशन आता है दिपक दिखाई दिने से अंधिरा कैसे मिट जाता है तो एहिंकार रुपी माया दूर होती है जब ग्यान रुपी दिपक दिखाई देता है यानि कि जब हमारे मन से एहिंकार दूर हो जाता है तो उम्हें ग्यान स्वश्च दिखाई देने लग जाता है तो options C जो है सही जवाब है प्रिशन आता है इश्वर कंकंड में व्याप्त है पर हम उसे देख क्यों नहीं पाते हैं तो क्यों नहीं देख पाते हैं मन में छुपे हुए एहंकार के कारण हम उसे देख नहीं पाते हैं कभीर के अनुसार कौन ग्यानी नहीं बन पाया है तो उनके अनुसार मोटी पुस्त के पढ़ने वाला व्यक्ति ग्यानी नहीं बन पाया है तो ये option सही है प्रेशन है कभीर की साख्यों का मुखे उदेश्य क्या है कभीर की साख्यों का मुखे उदेश्य जो है जीवन जीने के सही धंका ग्यान देना है प्रशनाता है बिरहे भुवंगम तनबसे मंत्र नरागे कोई इसका भाव स्पष्ट कीजिए तो भाव यह है कि जब शरीर में किसी से बिछूने का दुख हो तो कोई भी दवा या मंत्र काम नहीं करता है यही इसका भाव है तो यह सारे मैं आपको यहाँ इसकी प्रशनातर बताए है अगर इसके लावा आपको किसी चैप्टर का प्रशनातर चाहिए तो कमेंशेक्शर में बता देजिएगा और इसके साथ ही अगर आप जो नीटी स्टुडेंट्स हैं उनके लिए कुछ हैल्प करना चाहिए